हाँ दोस्तों, हम केस लॉ सीरीज के अंतर्गत फिर से एक नए केस पर चर्चा करने वाले हैं, जिसका नाम आप आरसी कूपर वर्सेस भारत संघ के नाम से जानते हैं, लेकिन इसका पूरा नाम है Rustom Cavasjee Cooper बनाम भारत संघ AIR 1970। इसमें बैंक का जो राष्ट्रीयकरण माननीय इंदिरा गांधी के द्वारा किया गया था, उसको अवैध घोषित किया गया था पहली बार। सन उन्नीस सौ उनहत्तर में लगभग चौदह वाणिज्यिक बैंकों का राष्ट्रीयकरण किया गया। बैंकिंग कंपनी अधिनियम उन्नीस सौ उनहत्तर के 22 को लागू करके इस कठोर कदम को उठाने से पहले यह विवाद था कि जिन उद्देश्यों के लिए बैंकों का राष्ट्रीयकरण किया जाना चाहिए, क्या उन्हें बैंकिंग विनियमन अधिनियम के तहत भारत सरकार में निहित शक्तियों के प्रयोग द्वारा, जिसे बैंकों पर सामाजिक नियंत्रण कहा जाता है, बेहतर तरीके से पूरा किया जा सकता है। बैंकों पर सामाजिक नियंत्रण का अर्थ ऐसे नियमों और निर्देशों को जारी करना है जो सामाजिक भलाई के लिए बनाए गए कानूनों को लागू करने के लिए आवश्यक हो सकते हैं, जैसे भारत के लिए बनाए गए कानूनों को लागू करने के लिए आवश्यक हो सकते हैं, जैसे भारत सरकार के सहयोग से व्यापार और कृषि की उदार शर्तों पर ऋण प्रदान करना। यह विवाद जनता के बीच गर्मा-गर्म का बहस का कारण बना। तदनुसार बैंकिंग कंपनी अधिनियम उन्नीस सौ उनसठ पर सभी संभावित आधारों पर सवाल उठने लगे। उनमें से कोई भी आधार आज आज एग्जिस्ट नहीं करता। सबसे बड़ी बात, क्योंकि संपत्ति के अधिकार से संबंधित प्रावधान अनुच्छेद इकतीस तब से निरस्त कर दिया गया। हालाँकि यह प्रश्न कि मुआवजे से संबंधित मामले को उस समय किस दृष्टिकोण से देखा गया, इन निर्णयों में पाया जा सकता है, क्योंकि प्रेजेंट टाइम में राइट टू प्रॉपर्टी अपना फंडामेंटल राइट नहीं है। आइए जजमेंट निर्णय पर नज़र डालते हैं। मूल्यांकन के सिद्धांत में अंतर्निहित व्यापक उद्देश्य स्वामी को उसकी संपत्ति के बराबर मुआवजा देना है, मौजूदा लाभों और उसकी संभावनाओं सहित। जहां अधिग्रहित संपत्ति के लिए एक स्थापित बाजार है, वहां मूल्यांकन की समस्या थोड़ी कठिनाई प्रस्तुत करती है। जहां संपत्ति के लिए कोई स्थापित बाजार नहीं है, वहां मूल्यांकन के सिद्धांत का उद्देश्य स्वामी को उसके लिए भुगतान करना है जो उसने खोया है, वर्तमान के साथ साथ भविष्य के फायदों के लिए लाभ सहित अधिग्रहण की अत्यावश्यकता, संपत्ति को छोड़ने के लिए स्वामी की अनिच्छा और उस लाभ की जो अधिग्रहणकर्ता को अधिग्रहण से प्राप्त होने की संभावना है, ध्यान में रखे बिना। भूमि अधिग्रहण अधिनियमों के तहत भुगतान किया गया मुआवजा स्वामी के लिए भूमि का मूल्य है, उसकी सभी संभावनाओं और उसके विशेष अनुकूलन क्षमता सहित, जैसे यदि विशेष रूप से किसी विशिष्ट उपयोग के लिए उपयुक्त है यदि वह अधिग्रहण की तारीख में बढ़ा हुआ है।